नहीं, ओके सर जी, frontal, left profile, right profile, फिर से फ्रंटल। आप सोच रहे होंगे ये Maniesh Paul अपराधी की तरह स्लेट लेके क्यों खड़ा है? क्योंकि अपराधी और अभिनेता में बहुत सी सिमिलैरिटीज होती हैं। अपराधी लोगों का सामान चुराता है, अभिनेता लोगों का दिल। अपराधी जेल में कैद रहता है और अभिनेता लोगों के दिलों में। अपराधी के पीछे पुलिस दौड़ती है, अभिनेता के पीछे उसके चाहने वाले। अपराधी भी स्लेट लेके खड़ा रहता है और अभिनेता भी, लेकिन ऑडिशन के लिए। <laughs> देखा, जोड़ दिया ना यार। टैलेंट बड़ा है पर कभी घमंड नहीं किया। देखिए ऐसी टैलेंटेड बातें आप सुनेंगे ठीक यहीं पे। नहीं sorry, <laughs> the Maniesh Paul podcast. देखिए भाई, आज के जो हमारे सेलिब्रिटी गेस्ट हैं ये एक बहुत बड़ी एक्टर हैं। इन्होंने बहुत सारी फिल्मों में काम भी किया है और अब ये एक डायरेक्टर भी हैं। इन्होंने एक कमाल की हाल ही में फिल्म बनाई थी जिसका नाम है दिल बेचारा। और तो और ladies and gentleman, he is one of the most influential and sought after casting director of Bollywood. Yes, I am talking about the one and the only Mukesh Chhabra. एक सच्चाई है मुकेश में, वो एक इंसान को, एक एक्टर को देखता है। इनफैक्ट मुकेश ना दोस्त नहीं देखता, ये एक्टर देखता है। ये उस आदमी में एक एक्टर देखता है, उस आदमी में एक कैरेक्टर ढूंढता है और उसको पकड़ लेता है। मुकेश, कभी ऐसा हुआ ये बात उल्टी पड़ गई, कोई बहुत ही नाराज हो गया कि क्या बात है यार मुझे नहीं बुला रहा?
यार शुरू में तो बहुत सारे लोग नाराज़ होते थे, लेकिन जब वो फिल्म देखते हैं ना, उसके बाद जब बोलते नहीं यार तू सही था, बिकॉज होता क्या है कि हम दिल्ली के हैं ना, नॉर्थ इंडियन है, तो आस पास सब भाई होते हैं यार, सबको लगता है कि मेरा भी भाई है, मेरा भी दोस्त है, तो उस चक्कर में सबको लगता है कि हमको कास्ट हो जाएगा।
हम्म। हाँ। हाँ।
लेकिन जब फिल्म देखते हैं फिर उनको रियलाइज़ होता है कि नहीं वो सही था।
हम्म।
मैं खुद ही बोल देता हूँ, लेकिन जब तक फिल्म रिलीज़ नहीं होती तब तक थोड़ा नाराज़ रहते हैं वो।
हाँ।
लेकिन मुझे ये लगा कि यार आ, हिंदुस्तान या दुनिया में कहीं ना कहीं कोई ना कोई लोग तो नाराज़ आपसे रहेंगे ही, तो आप अपने काम के एथिक्स और काम के इंटेंशन को मत चेंज करो, आप लगे रहो।
हाँ, वो तो है, रहेंगे। हम्म।
तो मैं उस चीज़ को फॉलो करता हूँ बहुत दिल से, इसलिए शायद यहाँ बैठा हूँ और कोशिश कर रहा हूँ कि और प्यार मिले और काम करूँ और अच्छे से कास्ट करूँ।
ये इंसान सिर्फ यहाँ नहीं बैठा, ये फिलहाल अगर कास्टिंग की बात हो तो ये वहां बैठा है। और मैं बताना चाहता हूं Mukesh Chhabra, जब Mukesh Chhabra मुंबई आया तो उसका नाम था Mukesh Chhabra. यार मुकेश बताया नहीं कि नाम बदल चुका है अब यार, अब he is not Mukesh Chhabra, he is Mukesh छा गया, बिकॉज हर जगह छा गया यार। मतलब कास्टिंग की बात हो, अब तो डायरेक्शन की बात हो, आई थिंक बहुत अच्छी फिल्म थी, uh, सबको बहुत बहुत पसंद आई दिल बेचारा। लेकिन यार जब भी कोई मुंबई आता है ना मुकेश, तो जनरली हीरो ही बनने आता है, एक्टर ही बनने आता है।
तो Mukesh Chhabra एक्टर बनने आया था या casting director ही बनने आया था?
मैं casting director बनने नहीं आया था, मैं असिस्टेंट डायरेक्टर था फिल्मों के अंदर।
Okay.
और दिल्ली में मैं जब एनएसडी में टीआई कंपनी में काम करता था, बहुत सारे बच्चों को मैं ऐसे सजेस्ट करता था कि दिल्ली में जब लोग आते थे एड्स करने के लिए, मैं रिकमेंड कर देता था कि ये बच्चों को करो।
हाँ हाँ। हम्म।
जब मैं यहाँ पे डायरेक्टर के साथ फिल्म के साथ असिस्ट करता था तो मैं कास्टिंग डिपार्टमेंट को संभालता था।
हम्म। हम्म हम्म।
तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि हिंदुस्तान में ये जॉब जो है बहुत लोग सीरियसली नहीं ले रहे हैं, तो मैंने सोचा कि लेट्स ट्राई। एंड मेरे lot of senior film maker और मेरे दिल्ली के जो एक गुरु हैं एन के शर्मा और बहुत सारे फिल्म मेकर हैं, उन्होंने कहा कि यार why don't you take this job professionally, you never know कि ये कहाँ जाता है।
हम्म। हम्म।
मैंने उस इंटेंशन से शुरू किया था, मुझे नहीं पता था how big this job will become, where मैं कहाँ पहुँच जाऊँगा। मैंने बस कोशिश किया और मैं करता चला गया, तो वही तब कर रहा हूँ।
क्या बात है यार, क्योंकि मैं मैं वही जानना चाह रहा था बिकॉज़ जनरली जो भी मुंबई आता है वो कहता है यार मैं तो हीरो बनने आया हूँ, मैं सिंगर बनने आया हूँ, बट casting director कोई बनने नहीं आता as such. But I think अब वो भी बदल रहा है। अब इनफैक्ट मुकेश के ही बहुत सारे अंडर ट्रेंड हैं जो अब खुद casting director बन रहे हैं, एंड आई थिंक ये भी
मुझे लगता है सबको कोशिश, यस देख, एक जब एक जॉब शुरू हो जाता है ना, उसके थ्रू और लोग भी जाते हैं, वो भी आगे बढ़ते हैं।
हाँ।
एक नया डिपार्टमेंट शुरू हो गया तो बहुत से लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है, नए से अलग लोग आ रहे हैं, एक्टर्स को काम मिल रहा है, तो आई थिंक अच्छी बात है।
हम्म। हम्म।
मेरे को तो अच्छे लगता है क्योंकि मैंने खुद नहीं सोचा था।
हाँ।
मैं भी जब कास्टिंग मैसेज करता था तो मुझे भी नहीं पता था कैसा हो जाएगा। आई थिंक अच्छी टाइम है और मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि all the assistant who assistant now they are becoming independent, they doing their own, and और फिल्म आएंगी और काम आएगा और एक्टर्स को काम मिलेगा, तो अच्छा लगता है, अच्छी खुशी की बात है।
हम्म। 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 क्या बात है यार। यार ये सोच कितनी ज़रूरी है ना, बिकॉज़ जनरली क्या होता है, आ, लोग चिढ़ जाते हैं, लोग नाराज़ हो जाते हैं, लोग दूसरों को बड़ा नहीं बनने देते।
हम्म।
बट आई थिंक ये मुकेश बहुत अच्छी बात है, एंड आई थिंक यही हमारे जितने भी सुनने वाले और देखने वाले अगर ये बात सीखें तो कितना अच्छा है। अगर मैं जनरली मुकेश से अगर बात करूं कि मुकेश सबसे चैलेंजिंग कास्टिंग कौन सी रही जहां लगा अरे यार मेरे तो दिमाग के धागे खुल गए?
अ, मुझे लगता है कि जब बहुत सारी फिल्में आप करते हो ना मनीष, तो कास्टिंग करते करते आप खुद भी ग्रो होते हो।
हम्म।
आपने जो पहले काम किया होता है उसमें आपको लगता है कि यार ये ज़्यादा चैलेंजिंग है, फिर दूसरा आ जाता है, फिर तीसरा आ जाता है।
हाँ।
लेकिन मुझे अभी तक लगता है कि गैंग्स ऑफ वासेपुर जब मैं खुद कास्टिंग स्टार्ट कर रहा था उस समय गैंग्स ऑफ वासेपुर किया था, जहाँ पे तीन सौ चौरासी, थ्री हंड्रेड एटी फोर पीपल एक सेकेंड कास्ट करने थे,
हम्म। एक एक सेकंड, ये वाला फिर से बोला, कितने एक्टर कास्ट किए हैं?
तीन सौ चौरासी, थ्री एटी फोर
384 एक्टर्स कास्ट किए हैं।
उन वासेपुर के अंदर।
बाप रे बाप।
तो उसके बाद चैलेंज बढ़ता चला गया। उसके बाद फिर काय पोची हुआ, पे तीन लड़के थे, फिर बजरंगी भाईजान की मुन्नी हुई, फिर दंगल के बच्चे हुए, तो ऐसे फिर, फिर वो ऐसे फिर चिल्लर पार्टी भी एक फिल्म थी जहाँ पे बहुत सारे बच्चे थे।
हम्म।
आई थिंक हर, हर अलग तरह के चैलेंजेस थे। हर कास्ट में कोई ना कोई, कोई ना कोई चैलेंज आता है, चाहे वो डीडे हो, चाहे काय पोची हो, चाहे बजरंगी भाईजान हो, चाहे पी के हो, चाहे संजू हो, चाहे दंगल हो। अभी लाल सिंह चड्ढा आएगी, फिर एट्टी थ्री आएगी, फिर ब्रह्मास्त्र आएगी, फिर अतरंगी रे आएगी, फिर रक्षाबंधन आएगी, फिर, फिर, फिर अनुभव सिन्हा की अनेक आएगी, उसके बाद हंसल मेहता के स्कैम आया था, फिर दिल्ली क्राइम आया था, Delhi family man two, family man one, तो इतना सारा आता रहेगा।
<laughs> बाप रे बाप। मतलब तो मतलब आ, क्या होता है superstar actor, superstar director, but I think Mukesh ने आके एक नया तमका जो है वो लगाया है, वो है सुपरस्टार casting director. मेरे ख्याल यार अवार्ड नाइट्स में होना चाहिए, ये मेरी रिक्वेस्ट है। अवार्ड नाइट्स में हम हीरोज को अवार्ड देते हैं, हीरोइंस को देते हैं, best singer, best director, best story, best casting director का अवार्ड होना चाहिए। ये मेरी रिक्वेस्ट है। मैं बहुत अवार्ड नाइट्स होस्ट करता हूँ
तो अब जब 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 तू होस्ट करेगा ये प्लीज़ बोलते रहना।
यार। बिल्कुल मैं अपने मैं इस प्लेटफॉर्म के थ्रू भी बोलना चाहता हूँ, क्यों नहीं यार, बिकॉज आई थिंक एक जो इतनी बढ़िया फिल्म बनती है, इतने बढ़िया किरदार जिन्हें हम इतना प्यार करते हैं, उन्हें लाने में कितना बड़ा हाथ मुकेश तुम्हारा खुद का है।
थैंक यू यार, ये सब लोगों का प्यार है और डायरेक्टर का ट्रस्ट है, जिसमें मतलब राजू ईरानी हो, अनुराग कश्यप हो, नितेश तिवारी, अभिषेक कपूर, इम्तियाज़ अली, इन सबको बहुत ज़्यादा हाथ है। हंसल मेहता, अनुभव सिन्हा, विशाल भारद्वाज, इन लोगों ने बहुत सपोर्ट किया, समझदार मतलब जिन्होंने बहुत सपोर्ट किया और समझे कि मेरा विज़न क्या है।
हाँ। हम्म।
Raju Hirani sir, I think ये सबके साथ मिलके जो मज़ा आए ये उसी से चीज़ें बनती है और ट्रस्ट बनता है।
क्या बात है यार। देखो मतलब दिल्ली में बैठे हुए आ, मुकेश ने ऐसा नहीं सोचा होगा मैं इन्हीं के साथ काम करना चाहता हूँ। मुकेश ने सोचा कि मैं अच्छा काम करना चाहता हूँ, और जब अच्छा काम करने का सोचो ना तो अच्छे अच्छे लोग जुड़ने लगते हैं।
आप जैसे सोचते हो अपने दिमाग के बारे में ना, आपको रास्ते में वैसे लोग मिलते चले जाते हैं।
क्या बात,
क्योंकि आप जिस रास्ते में चल रहे हो, आपको जैसे जिस रास्ते में जाना है, आप डिसाइड कर लो कि this is the way you want to go and आपको वही लोग मिलते चले जाएंगे। मेरी लाइफ में जितने बॉम्बे में जितने भी लोग आए, चाहे वो दोस्त आए या नए फैमिली जुड़ते चले जाते दोस्तों की, वो सभी इतने अच्छे मिले।
क्या बात।
तेरे जैसा भी दोस्त है, बहुत से राजकुमार है, आयुष्मान है, सब दोस्त बढ़ते चले आ रहे हैं, सुशांत था, तो ये सब दोस्त ज़िंदगी में ऐड होते चले जाते हैं।
हाँ बिल्कुल।
आई थिंक ऐसे बहुत से लोग हैं, कृति है, तो मेरी मतलब आपको जैसा सोचते हो वैसे आपको दोस्त मिलते चले जाते हैं, वैसे ही आपको काम करने के लोग मिलते हैं। तो आई थिंक आपकी इंटेंशन जैसी होती है उस तरह के लोगों के साथ आपका इंटरेक्शन बढ़ता है।
नहीं यार, और मैंने देखा है, मुकेश के ऑफिस जब भी जाओ ना आप, तो इतने सारे एस्पायरिंग Actors बैठे होते हैं बाहर। लेकिन मैंने एक चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगती है, और मुकेश की जो टीम है बड़ी स्वीट है। मैंने कभी नहीं देखा कि कोई एक्टर अगर नर्वस बैठा है बाहर तो वो अकेला कोने में बैठा है। मुकेश की जितनी भी टीम है बड़ा कंफर्ट करती रहती है, रिलैक्स करती रहती है, एक बड़ा अच्छा माहौल है अंदर। यार अपने ऑफिस के माहौल के बारे में कुछ बताओ यार।
मेरा ऑफिस का एक ही मैं उनको ये बात बोलता हूँ कि बेटा तुम, मैं मैं यहीं से उठ के आया हूँ, तुम भी यहीं से उठ के आए, तो उनको हमारी ज़रूरत है, हमको उनकी ज़रूरत है।
हाँ।
बिकॉज मैं हमेशा आज जो कुछ भी हो मैं नए टैलेंट की वजह से हूँ।
हम्म।
बिकॉज अगर वो नए टैलेंट नहीं होते तो शायद मैं यहाँ पे नहीं होता।
क्या बात है, क्या बात है।
तो मतलब मैं बिल सिर्फ टैलेंट की वजह से यहाँ पर हूँ। तो इस वजह से मैंने अपने ऑफिस में ये माहौल भी ऐसा रखा कि if you can respect the actor, don't be in the casting business.
आह।
Because यहाँ पे कोई भी कब कभी कभी बड़ा बन जाता है, सब टैलेंटेड है, you never say never. Because मुझे हमेशा लगता है कि एक्टर अच्छा या बुरा नहीं होता, कास्टिंग अच्छी बुरी हो सकती है।
हाँ।
तो कोई कब कहाँ पे टैलेंट है उसको डिसरिस्पेक्ट नहीं करना चाहिए।
हम्म।
तो उस वजह से मैं सबको ऐसा माहौल क्रिएट करता हूँ कि ऑडिशन देने वक्त भी उनको इतना कंफर्ट होना चाहिए कि वो एक अच्छा को एक्टर हो, उनका ऑडिशन शूट हो, उनके साथ प्रॉपर ब्रीफ हो, बैठा था कि अगर कंफर्ट स्पेस होगा तभी शायद मेरे ऑफिस के पास इतने लोग लगे रहते थे, तो उनको शायद मैं, वो मुझे देखते हैं कि यार ये भाई है या ये अपने यहाँ का है तो कुछ।
हम्म।
तो आई थिंक वो फील मैंने सब टीम को भी बोला, मेरी टीम बहुत अच्छी है। आई थिंक वो जितने साल मेरे साथ रहे हैं, चाहे वो सौरभ हो, चाहे वो बलविंदर हो, चाहे वो सिद्धार्थ हो, चाहे हैरी हो, चाहे रेणुका, अनंगा, हिरेन, राकेश तरे, मतलब ये मेरे साथ इतने साल से काम करते आ रहे हैं।
क्या बात।
देख रहे हैं, वो सब वो सब शायद मेरे बिहेवियर को समझते हैं कि मुझे कितना एक्टर से प्यार है, क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ कि भैया आप हो तो मैं हूँ।
हम्म।
जब ये एक्टर नहीं रहे होंगे तो मुझे कोई कोई डायरेक्टर या प्रोड्यूसर लेगा नहीं, because they want new talent. तभी तो मुझे
यार यार देखो, मैं मतलब ऑनेस्टली मुकेश ये बड़ी अच्छी आदत है और बहुत अच्छी क्वालिटी है कि खुद आज मुकेश एक मकाम पे है, आज एक मुकेश ब्रांड है, एक बड़ा नाम है, पर उसके बावजूद हम्बल, ये पैर जो हैं वो ज़मीन पे रहने बहुत ज़रूरी हैं। आई थिंक वो
जब आप घर पे माँ बाप के साथ रहते हो ना, जब माँ बहन पुत्र थे बह जा, तो सब आपको समझ में आया था कि भाई ये रियलिटी है, ये जो भी आप आज हो ना, ये हमेशा परमानेंट तो रहने वाला नहीं है।
हाँ। <laughs> हाँ।
तो परमानेंट रहने वाला है आपका बिहेवियर, आपके रिस्पेक्ट, बाकी ये सब सक्सेस ऊपर नीचे सबके साथ होता है।
हम्म।
तो आई एम नॉट वेरी मतलब कि ये मुझे मिलेगा तो मैं, ये मैं आज यहाँ पर हूँ, कल कोई और यहाँ पर आएगा, ये तो दस्तूर है, ये तो लॉ है, तो कोई ऐसा उसमें मुझे टेंशन नहीं है।
हाँ, क्या बात। हम्म। हाँ।
घर जाता हूँ तो सब समझ में आया था, जब मेरी माँ सामने बैठी होती है, पुत्र थे मैं भेजा मेरे को की, तो सब समझ में आया था कि भाई this is reality, that's work.
क्या बात। यार एक्चुअली क्या है ना, हम दिल्ली वाले हैं और हम टचवुड बहुत बड़े सर्किट्स में उठते बैठते भी हैं, बहुत सारे लोग जानते हैं, बात करते हैं, बैठते हैं, बट फिर भी हम आज भी वो सुशी एंड नूडल्स वाले नहीं हुए, हम आज भी राजमा चावल वाले हैं।
वही है राजमा चावल, छोले भटूरे, कढ़ी चावल, हमारी ज़िंदगी वही है यार।
<laughs>
मतलब मेरे जो मतलब इंडस्ट्री के भी जितने दोस्त बने हैं, जो भी चाहे वो फराह दीदी हो, फराह खान जिनको मतलब मेरी वो बहन की तरह ही है, चाहे कृति हो, उनको पता है कि मुझे क्या पसंद है।
हाँ हाँ। हम्म
मतलब वो आज भी राजमा चावल और कढ़ी चावल ही मुझे भेजेंगे, तो मतलब कमाल की बात है।
हम्म।
मतलब हमारा वो जो प्यार है वो नहीं छूटता।
ये ये है।
तेरे घर से भी मुझे छोले भटूरे ही आए थे यार, मैं बोल नहीं सकता।
हाँ, यार।
लॉकडाउन के टाइम पे बहुत कम लोगों को मालूम है कि लॉकडाउन के टाइम पे मैं क्रेव कर रहा था छोले भटूरे के लिए, तो मुझे Maniesh Paul के घर से छोले भटूरे आए, इसकी वाइफ ने बड़े प्यार से मेरे लिए बनाए, और वो मतलब मैं बोल नहीं सकता। इसलिए अच्छे पड़ोसी होना बहुत अच्छा होता है, जो अच्छा खाना भेजे, ऐसे पड़ोसी आपको बनाने चाहिए, Maniesh Paul जैसे ऐसे लोग आपके आसपास होने चाहिए जो आपको खुश रखें, जो आपको छोले भटूरे भेजे खाने का, नेगेटिविटी ना फैलाएं, कुछ रूमर ना फैलाएं, अच्छा खाना भेजें।
अच्छा खाना भेजें, दोस्त बनाओ, ज़रूरी नहीं छोले भटूरे हो, दही भल्ले भी हो सकते हैं, भल्ला पापड़ी भी हो सकते
दही हाँ, या मतलब कढ़ी चावल भी हो सकते हैं, आलू पराठे, गोभी पराठे। आई एम वेलकम, आप लोग भी मेरे घर पे भेज सकते हैं आलू गोभी पराठा। मैं ओबराय स्प्रिंग्स में रहता हूँ।
हैं। <laughs> मतलब कहाँ से कहाँ बातें हमारी पहुंच रही है, आप देख रहे हो। वेल यही होता है,
हाँ यार, वो खाने की बात करेगा नॉर्थ इंडियन से और फिर दिल की बात करेगा तो वहीं जाएंगे ना।
ये ये तो है। लेकिन अगर दिल की बात करूं तो मुकेश जो है बहुत बिजी रहता है, you know काम में बड़ा व्यस्त रहता है हमेशा, पर उसके बावजूद मैंने देखा है दो शख्स जो हैं वो मुकेश की लाइफ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेरे ख्याल काम से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो हैं मुकेश के पेरेंट्स।
मे, मेरे पेरेंट्स।
मतलब मम्मी पापा को ये इतना प्यार करता है, कुछ भी हो, आ, हर दिन में एक फ़ोटो डेफिनेटली पोस्ट होती है। आ, पापा बहुत अच्छा गाना गाते हैं और पापा का गाना पोस्ट होता है, और पापा मम्मी को घुमाने बहुत लेके जाता है। मुकेश यार कैसे टाइम फाइंड आउट कर रहा है?
यार आप जब आपके माँ बाप आपके बेस्ट फ्रेंड बन जाए ना, फिर टाइम निकल आता है।
हाँ।
जब अपने दोस्तों के लिए टाइम निकालते हो तो अपने माँ बाप के लिए भी निकालना बहुत ज़रूरी पड़ता है, बिकॉज उनकी वजह से आप यहाँ पर हो।
हम्म।
तो मैं ऐसा नहीं हूँ कि मतलब मैं वो टाइम निकाल के दोस्तों के साथ जाऊँ, बैलेंस करने की कोशिश करता हूँ कि जब उनका वक्त है तो उनको दूँ, और मुझे उनको लगता है वो उनके एज, एज ऐसी है, मेरे पास रहते हैं।
हम्म।
और बॉम्बे शहर भी ऐसा है, क्योंकि बॉम्बे में it's not like North India जहाँ पे लोग पड़ोसी एक दूसरे के साथ बैठते हैं, घर आते हैं जाते हैं।
हाँ।
ये थोड़ा कल्चर डिफरेंट है शहर का, सब बिजी अपने अपने काम में इतना बिजी है।
सब बिजी हैं अपने।
तो मैं कोशिश करता हूँ कि थोड़ा वक्त अगर मुझे मिले तो एक दिन माँ के साथ रहूँ, एक दिन पिताजी के साथ रहूँ, एक दिन उनको लेके जाऊँ, इसको उनको लेके जाऊँ, बिकॉज क्या है ये बहुत ज़रूरी है।
क्या बात
आई, मैं उनके बगैर रह नहीं सकता हूँ, मेरे पास दोनों रहते हैं। इससे बड़ी खुशकिस्मत क्या होगी कि मेरे पास काम है और मेरे पास माँ बाप भी है, <laughs>
आ, क्या बात है, ये हुई ना बात। इसके पास पिताजी भी हैं, माँ भी है और सिनेमा भी है।
सिनेमा भी है तो मेरे पास।
देखा।
हाँ, तो टचवुड ये सब यार उनकी उनकी ब्लेसिंग की वजह से हो रहा है जो भी कुछ हो रहा है।
अच्छा, अगर मैं मुकेश से पूछूं कि यार तेरे करियर में आज तक सबसे डिफिकल्ट कास्टिंग कौन सी रही जहां तेरे को लगा यार ये ना कास्ट कर तो लिया लेकिन मेरे को बहुत difficult, Gangs of Wasseypur definitely is there, but apart from that अगर मैं बात करूं,
एक दंगल, आई कैन से दंगल, मतलब दंगल में क्या था कि वो उन आ, इतने सारे ऑप्शन दस कम से कम बारह तेरह हज़ार ऑडिशन किए थे, और ऑडिशन किए थे उसमें से उन चार बच्चों को ढूंढना, दो छोटे और दो बड़े, उनकी स्ट्रेंथ को देखना, उनके चेहरों को देखना, उनके एक दूसरे के बहनें लगनी चाहिए, बेटे बेटियां लगनी चाहिए, इतना सब देखना उनकी, तो ये प्रोसेस वो अवेलेबल होने चाहिए, उनके बाल काटने के लिए रेडी हो जाने चाहिए, उनकी एक्टिंग अच्छी होनी चाहिए, वर्कशॉप के लिए होनी चाहिए, उनकी फिजिकल स्ट्रेंथ इतनी होनी चाहिए।
हाँ मतलब दंगल, my God, हम्म, हाँ
मतलब वो प्रोसेस जो था वो बहुत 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 एक साल तक प्रोसेस चला था कास्टिंग का।
बाप रे, एक साल तक कास्टिंग, मतलब कैन यू इमेजिन, ऐसा नहीं है कि कास्टिंग कोई आसान काम नहीं है।
ये लोगों को लगता है आसान काम है, बट ये बहुत ऐसा नहीं हो, बहुत टाइम लगता है, क्योंकि एक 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 जो डायरेक्टर का हमारा ब्रीफ होता है उसके एक एक के पीछे इतना थॉट होता है कि ऐसा क्यों है, मतलब ऐसा ये बिहेवियर क्यों है, ऐसा क्यों है।
हाँ मतलब लोगों को लगता है देखा और हो गया, ऐसा होता है क्या?
जैसे अभी मैं मैंने एक और फिल्म किया है अनुभव सिन्हा की, जब फिल्म आएगी तो आप देखना उसमें किस तरह के सारे के सारे फिल्म जो है जिस जगह पे सेट है वहाँ के चेहरे आप देखेंगे तो उसको एक एक चेहरा ढूंढने में इतना वक्त लगा।
हम्म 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 हम्म
आप देखो स्कैम पूरे गुजरात के एक्टर को उसमें, आप आप चाहे फैमिली मैन देखो, पूरा तमिल तमिल तमिलियन एक्टर को हमको लाना पड़ा।
मतलब मैं, हाँ हम्म
आई थिंक ये वक्त लगता है एक एक कैरेक्टर पे सोचना, उसके ब्रीफ को बैठना, डायरेक्टर के अंडरस्टैंडिंग को समझना, वो किस तरह के फिल्में बनाते हैं, शोज बनाते हैं, उनको समझना बहुत ज़रूरी है।
हम्म
हम उनके विज़न को पूरा कर रहे हैं, हम अपना अपना डायरेक्टर का दिमाग नहीं चला सकते, अपना दिमाग हमको उनको क्या चाहिए कि राजू सर को क्या चाहिए या इम्तियाज़ को क्या चाहिए, उनके ब्रीफ को समझ के उनके हिसाब से ढूंढना।
हम्म हाँ
और it's not easy, लोगों को लगता है कि बहुत बहुत आसान है उन, और सबसे मुश्किल होता है लोगों को ना बोलना।
it's not easy man. यार वो तो एक्चुअली बहुत मुश्किल।
इतने दोस्त हैं, इतने जान पहचान के लोग हैं, उन सबको भी लगता
तीन चार बार तो तू मुझे भी ना बोल चुका है, बट ठीक है चलो कोई बात नहीं, I am never never take.
तुझे तो इसलिए ना बोलता हूँ, तुझे मैंने बताया ना कि तू अच्छा एक्टर है,
नहीं यार ये है मुकेश के साथ मेरी बड़ी क्लियर अंडरस्टैंडिंग है यार, जहां इसको लगेगा ना वहीं बुलाएगा, मुझे पता है।
और हंड्रेड परसेंट बुलाऊंगा यार।
नेवर,
मतलब ऐसा भी होता है, आई मीन ये कास्टिंग ऐसा जॉब है ना, क्योंकि मैं स्क्रिप्ट के लिए काम कर रहा हूँ, मैं एक दूसरे के लिए काम नहीं कर रहा हूँ।
हाँ।
मेरी स्किट में जो लिखा होगा ना,
यार ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मैं बार बार बोलता हूँ ये इतनी यार seriously it's such a big quality, because क्या होता है कई लोग ना रिश्तों में पड़ जाते हैं, नहीं यार ये मेरा भाई है यही करेगा, ये मेरा वो है यही करेगा, ये वो नहीं करता।
हाँ लेकिन वो रिजल्ट आप स्क्रीन पर दिखता है ना, क्योंकि क्या होता है कि ऐसे ही ऐसा मीडियम है कि लोग देख लेते हैं, छुप के कुछ नहीं है, सब कुछ क्या कुछ नहीं छुपता।
वेरी ट्रू। हाँ, कैमरा से कुछ नहीं छुपता।
और जो फिल्म मेकर है इतने स्टेप भी फिल्म मेकर है, ग्रेट राइटर ग्रेट डायरेक्टर, उनको पता है ना उनको क्या चाहिए।
हाँ, करेक्ट करेक्ट।
हम तो उनके विजन को पूरा कर रहे हैं, हम थोड़ी ना कि हर डिसीजन में बोलें कि अरे हमको पता है उनको क्या चाहिए।
हम्म,
They also respect our decisions, क्योंकि अगर हम गलत कास्टिंग करेंगे तो मुझे और काम कौन देगा।
absolutely.
This is my job.
हम्म। अच्छा, कोई एक डायरेक्टर अगर मैं पूछूं जो बहुत ज़्यादा कैरेक्टर में घुसते हैं, मतलब जो मुकेश की हर बात को कहते हैं नहीं मुझे और बेटर चाहिए, नहीं मतलब जो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं कास्टिंग में, वो राजू सर।
रा, राजू सर बहुत कास्टिंग में लेते हैं, मतलब हंसल सर के साथ बहुत मज़ा आता है कास्टिंग करने में, डिस्कशन में इम्तियाज़ के साथ बहुत मज़ा, नितेश तिवारी के साथ बहुत मज़ा आता है, मतलब अनुभव सर के साथ बहुत मज़ा आता है।
हाँ, क्या बात है। हम्म,
लोग इतना डिटेल ब्रीफ में और ढूंढो, सुधीर मिश्रा सर के साथ बहुत मज़ा आता है, आई थिंक विशाल सर के साथ बहुत मज़ा आता है।
हाँ,
आई थिंक वो क्या है, वो इतना डिटेल में कैरेक्टर में, गट्टू बहुत घुसता है कैरेक्टर में।
हम्म, हाँ,
मतलब मैंने गट्टू के साथ कायपुचे, फितूर, उसके बाद अभी चंडीगढ़ करे, करे आज की, वो इतना डिटेल में घुसता है।
अभी चंडीगढ़ करे आज की।
और क्या है, वो एकदम हर बार नया वर्ल्ड क्रिएट करता है। कायपोचे में उसने गुजरात एक सेटअप क्रिएट किया, फितूर में पूरा कश्मीर क्रिएट किया, अभी चंडीगढ़ करे आज की में पूरा पंजाब।
हाँ, हाँ, हाँ,
तो आई थिंक वो जो डिटेल, डिटेल में घुसता है, वो डिटेल में आपको काम करना पड़ता है। वो क्या है कि आप मतलब आप ऐसा आ, काम चलाओ काम नहीं कर सकते हो, कुछ वो बहुत ज़रूरी होता है, वो आपको करना भी नहीं चाहिए किसी, चाहे वो फिल्म छोटी हो चाहे बड़ी हो।
हम्म, हम्म,
अभी मैं बहुत सारी फिल्म कर रहा हूँ जो नए नए फिल्म मेकर भी आते हैं, मुझे उनके साथ और मज़ा आता है।
हम्म।
मुझे पता है आज इनके साथ अच्छा काम करेंगे, कल को देखो टू मेक इट बिग, ये और काम करेंगे।
यार बट एक अ, मैं यहाँ पे ख़ास तौर पे एग्जांपल देना चाहता हूँ मुकेश की कास्टिंग का, जहाँ एक्चुअली मैं देख के भी दंग रह गया था, वो स्कैम 92। मतलब क्या प्रतीक तो क्या हेमंत, मतलब मतलब एवरीबडी, इतनी कमाल की कास्टिंग थी, मतलब दैट वाज सडनली लोगों को लगा ओह ये लोग कहाँ थे, मतलब ऐसा हुआ, मतलब वो देखने एक तो होता ना कि पता है यार कि ये एक्टर, हाँ इसने तो वहां भी ये किया था, सडनली लोगों को देख के लगा भाई ये कहाँ छुपे बैठे थे जिन्हें तराश के निकाला गया।
जय उपाध्याय, चिराग वोरा, अंजलि बारोट। मुझे लगता है कि casting is not about data. जो देखा है ना वो सब आसपास ही होते हैं, आपको कहाँ पे उनको प्लेस करना है, दैट्स द करेक्ट कास्टिंग.
हाँ, हाँ,
जैसे आप कभी भी ऐसा बोलते हैं ना, मेरे पास मुझे बहुत सारे असिस्टेंट बोलते हैं कि sir I want to assist you, मेरे पास पाँच हज़ार एक्टर्स का डेटा है। और मैं अपने मन में सोचता हूँ कि बेटा अगर डेटा से कास्टिंग हो जाती ना, पॉसिबल नहीं है।
हाँ, करेक्ट यार, बस,
Every time you every time you come up, every every film is a new film.
हाँ,
उसमें क्या एक्टर चाहिए आपके आपके डेटा में पता नहीं ना अब क्या होगा, कभी नहीं होता।
हम्म,
आपने जितके अभी आपके जितना भी डेटा जब आप नई फिल्म कास्ट करते हो ना, वो सब डेड हो जाता है।
हम्म,
You have to start fresh. अब सडनली आपके पिक्चर नॉर्थ ईस्ट में सेट है, सडनली आपके पिक्चर कैलकाटा में सेट है, कभी फिल्म आपकी गोवा में सेट है, तो आप तो ना सबका डेटा बनाते रहते हो।
हम्म,
Every film is a new challenge. तो डेटा से कभी कास्टिंग होती नहीं।
हम्म, हम्म,
मतलब ये बहुत लोगों का गलत कॉन्सेप्ट है कि मेरे पास इतने सारे एक्टर हैं, ऐसा कुछ नहीं। आपके ब्रीफ के हिसाब से जिस तरह के लोगों को आप ढूंढते हो, जैसे बच्चों को ढूंढते हो, चिल्लर पार्टी के बच्चे जैसे दिखती है पर्सनैलिटी वैसे कास्ट किए,
हम्म, बिल्कुल। बताओ चिल्लर पार्टी में जो बच्चे कास्ट हुए थे यार, they were सो गुड, कितने अच्छे हैं।
वो सब ऐसी है ना, वो रियल पर्सनैलिटीज है, क्योंकि बच्चों को आप एक्टिंग नहीं सिखा सकते हो।
हाँ।
अब जो झांगिया था वो झांगिया ही है, तो इंसाइक्लोपीडिया था वो इंसाइक्लोपीडिया है, जो साइलेंसर था वो साइलेंसर ही है।
हम्म।
उनकी पर्सनैलिटी को सामने खड़ा करके कास्ट करना है।
हाँ।
तो वो इसलिए बोलते हैं ना, कास्टिंग जितना आप कैरेक्टर के क्लोज जाओगे उतना आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। फिर उनको सिर्फ लाइनें बोलनी है, आपका काम हो जाता है।
क्या बात। आज इतना मज़ा आ रहा है अ, मुकेश से बात करके। हालांकि मुकेश मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, वैसे बात एवरी ऑल्टरनेट डे हमारी बात होती है।
बहुत कम लोगों को मालूम है कि हम बच, हम एक थिएटर ग्रुप में भी रहे हैं। हम दोनों मतलब हम दोनों एक ना, नाटक के अंदर क्या एनिमल, मैं मैं खरगोश बनता था और तो कुछ बनता था, खिलौना, खिलौना थिएटर ग्रुप, वी के शर्मा, किरणदीप शर्मा दिल्ली में।
हाँ, एक <laughs> एक हाँ। <laughs> अरे <laughs>
आ, तो
तो वो भी किया। और बहुतों को ये भी नहीं पता कि जब मैं मुंबई आया था, मैंने पहली बार किसी फिल्म का अगर ऑडिशन दिया था तो वो मुकेश ने मुझे बुलाया था, है ना, तीन पत्ती फिल्म के लिए।
क्या मैं आई रिमेम्बर तीन पत्ती, लीना यादव नहीं
तो मैं तो इसी बात पे खुश हो गया था, अमिताभ बच्चन सर हैं उस फिल्म में, तो मैं दौड़ा दौड़ा आया था। मैंने कहा मैं तो आ रहा हूँ, मैं तो... तब ऑनेस्टली मैं मुकेश को इतना जानता भी नहीं था। फिर वहाँ से हमारी वापस एक रिन्यू हुई दोस्ती, पहचान वापस स्टार्ट हुई।
पहचान शुरू हुई कि हम कौन है क्या है।
मुझे अभी तक याद है मैं सीन कर,
और तब कास्टिंग ऐसा कुछ मतलब हम भी कास्टिंग सीख ही रहे थे ना, भी ऑल्सो हम सब सीख रहे थे, ऐसा कुछ स्टेब्लिश्ड डिपार्टमेंट में नहीं था, हम असिस्ट ही कर रहे थे।
हाँ मतलब बट बट आई थिंक ये मुकेश, मुझे लगता है ये casting director जो है, ये कॉन्सेप्ट अब बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया है। एंड बहुत बड़ा श्रेय मैं तेरे को खुद देता हूँ, नॉट बिकॉज कि मेरा दोस्त है, बट इससे पहले मुझे पता है कि, और सुना है मैंने कि कास्टिंग जो है वो ऐसी हो जाती थी, मतलब डायरेक्टर साहब ने बोल दी।
नहीं, पर एक, एक थे जिनसे मैंने बहुत कास्टिंग सीखी है, जिन मुझे लगता है कि जो पहले हिंदुस्तान में जिनको मैं बोलूँ वो थे तिग्मांशु धूलिया, जिन्होंने बैंडेड क्वीन की कास्टिंग किया था, उसमें एसोसिएट भी थे और कास्टिंग भी किया था।
हाँ। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ,
फिर उसके बाद वो दिल से में, उसके बाद वो आरिफ, इरफान भाई की एक फिल्म थी वॉरियर, तो उन्होंने उस फिल्म की कास्टिंग की थी। मुझे बहुत ज़्यादा जो आ, हमेशा लगता है कि जिनसे मैंने इनडायरेक्टली बहुत सीखा वो टिशू भाई हैं, क्योंकि उसके बाद फिर वो then he became a film maker, then उन्होंने कास्टिंग को चल परस्यू नहीं किया, तो दैट उस उसके भाई कई सालों बाद फिर मैंने उसको, लेकिन मुझे बताया क्योंकि मैं बहुत डिटेल में फॉलो करता था कैसे बैंडेड क्वीन में अगर आप देखो तो सौरभ शुक्ला, मनोज बाजपेयी, निर्मल पांडे, दुनिया भर के सारे एक्टर्स बैंडेड क्वीन में थे।
हाँ, वो बहुत बढ़िया आदमी। हम्म। हाँ, मतलब क्या कास्टिंग ली थी।
उस कास्टिंग का आज तक कोई तोड़ नहीं है। फिर मुझे लगा था, मेरे को हमेशा था गैंग्स ऑफ वासेपुर में क्या ब्रेक करना है, मुझे लगता बैंडेड क्वीन को ब्रेक करना है।
हम्म।
That was in my mind as a कि मेरे को कुछ तो चैलेंज चाहिए था कि मुझे वो ब्रेक करना है।
हम्म। हाँ, क्या बात है। और क्या ब्रेक करना नहीं, क्या कमाल का ब्रेक किया है यार, दैट्स ऑसम। अच्छा मुकेश, तूने इतनी सारी कास्टिंग करी है यार, इतनी सारी कमाल की कास्टिंग करी है मुझसे, बट कोई ऐसी कास्टिंग है जो देखने के बाद लगा हो कि ये गलत हो गया यार, कोई फेलियर जहां फील हुआ हो? होता ही है यार।
तो यह होता ही है फेलियर, क्योंकि क्या होता है कि आप जब जो काम आपने सात आठ साल पहले किया होता है ना, आप भी काम के साथ साथ आपकी भी तो क्वालिटी इंप्रूव होती है, आपका थॉट भी इंप्रूव होता है, आप उतने ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाते हो उस काम के अंदर।
हाँ। हाँ, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो जब मैं पुराने कोई ऐसी फिल्म देखता हूँ लगता है कि यार ये गलत हो गया, I could have done it better.
हाँ।
तो एंड वो फिल्म मेकर भी ऑल्सो रियलाइज़ करते हैं जब हम लोग बात करते हैं कि यार हमने जो आठ साल पहले काम किया था ना वो ये गलत हो गया है, तो एंड वो हमेशा लगता है, पर मुझे लगता है कि उस मोमेंट भी वो ठीक था,
हम्म। हम्म।
उस मोमेंट हाँ उस मोमेंट पे ठीक लगता
इफ़ उस that moment we felt it right अभी क्या उस वक्त वो ठीक था, अब दस साल बाद तो इसलिए जैसे हम अपनी पुरानी फ़ोटो देखते हैं ना, हमेशा ख़राब ही लगती है।
बट इम्प्रूव हाँ। <laughs> मैं तो अपनी डाई देखूँ तो अच्छा है।
जब भी हाँ जब भी हम पुरानी फ़ोटो देखते हैं तो हमको हमेशा लगता है अरे यार ये कैसा था मैं।
<laughs> करेक्ट एक्चुअली
तो actually it's like that only. अब जब लेकिन ऐसा कई कई काम ऐसे होता है जो पुराना देखते हो लगता है कि यार उस वक्त इतना पैशन था, कास्टिंग में भी कम तो नहीं हो रहा कि पैशन, तो उल्टा भी कभी कभी होता है कि यार उस मन जो उस वक्त जान लगाई थी वो अभी भी लगानी है।
हाँ।
तो ये बहुत मुश्किल समय होता है। काम जब आपका काम बढ़ जाता है ना तो आपकी क्वालिटी में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। आप एक दो फिल्में करो तो आपको फोकस रखना पड़ता है। जब एक साथ आप दस पंद्रह फिल्म करते हो, शोज़ करते हो, तो आपको और ज़्यादा स्ट्रेस होता है कि लोगों की एक्सपेक्टेशन वो है, just because you have so much work, आप कभी किसी काम को ख़राब मत करना। तो ये बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है, तो वो बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है कि यार नहीं कुछ भी हो बेटर करना है।
तो अब अब मुकेश जो है वो इस बात का प्रेशर फील करता होगा बिकॉज़ क्या होता है पहले था ठीक है कास्टिंग हो गई बट अब करते करते अब एक ऐसा दारोमदार तुम्हारे कंधे पे भी है कि भैया अगर मुकेश कास्टिंग कर रहा है इस फिल्म की तो फिल्म में Actors बढ़िया होंगे।
हाँ यार ये बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है, क्योंकि मुझे हमेशा लगता है कि लोग आपको ना आपके लास्ट फिल्म से ज़्यादा जानते हैं।
हाँ।
मतलब मैं अब मैं बार बार अगर मैं उनको बार बार बोलूँगा कि मैंने काय पो छे, गैंग्स ऑफ वासेपुर या शाहिद या उमाटा ऐसी हंसल सारी फिल्में करी हैं और बहुत सारी फिल्में करी हैं, और लेकिन वो बोलेंगे अभी क्या किया है।
वो भूल जाते पुराना लास्ट फिल्म। हम्म।
मैं बार बार दंगल और वासेपुर का नाम नहीं ले सकता हूँ, बार बार शाहिद और उमाटा अलीगढ़ का नाम ले सकता हूँ, स्कैम का नाम नहीं ले सकता हूँ।
हाँ।
मैंने अब क्या कर रहा हूँ वो उस पर डिपेंड करता है कि फैमिली मैन भी अच्छा जाना चाहिए, फैमिली मैन टू भी अच्छा जाना चाहिए, दिल्ली क्राइम वन भी अच्छा जाना गया है, टू भी अच्छा जाना चाहिए। तो आप जो आपका जो अभी वाला काम है, क्योंकि आपको बनाने वाला काम जो आपने किया वो डेड हो गया, उसका आपको अप्रिसिएशन मिल गया, लोगों ने उसको रिस्पेक्ट कर दिया, काम कर दिया, तालियां बज गई, अभी they want to look after, they look forward to next work.
हाँ। यार एक और मैं चीज़ इनफैक्ट ये एक हमें अच्छा प्लेटफॉर्म मिला है तो मुझे लगता है कि मैं जितने भी स्ट्रगलिंग Actors हैं, स्ट्रगलिंग नहीं कहूँगा, जितने भी प्रोसेस में Actors हैं, वेरी गुड, हाँ स्ट्रगल नहीं, बिल्कुल, हाँ
प्रोसेस में है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि स्ट्रगल जो वर्ड है ना वो बहुत आपको नेगेटिव बनाता है, क्योंकि आप प्रोसेस में हो ना। मैं सुबह उठ के प्रोसेस में हूँ, अगर आप उस प्रोसेस में खुश नहीं हो ना तो डोंट।
हाँ। सो आई थिंक जितने भी प्रोसेस में Actors हैं, आई मस्ट से यार मैं उनकी आवाज़ बनना चाहता हूँ। तो मैं इन सब Actors की तरफ से मैं पूछना चाहता हूँ यार, ये लोग जितने भी ऑडिशन देके जाते हैं, क्या Mukesh Chhabra casting कंपनी में जितने भी लोग ऑडिशन देके जाते हैं क्या वो सारे ऑडिशन देखे जाते हैं या कहीं ऐसा होता है छोड़ो यार आगे बढ़ो?
नहीं, हम सब देखते हैं, क्योंकि कोई ऐसा कुछ नहीं होता। आई जो है, क्योंकि मुझे लगता है कि वो उस फिल्म के लिए करेक्ट नहीं है, पर वो कहीं ना कहीं बाद में काम आने वाला है, क्योंकि हर आदमी के लिए हर Actors के रोल है।
हाँ।
मैं, मैं, मैं जानता हूँ कि Actors बहुत हैं, बहुत लिमिटेड काम है, लेकिन काम सबके लिए है। और खासकर जिस जिस टाइम पे हम हैं डिजिटल वर्ल्ड में, जितना सारा ओ टी टी पे जो काम चल रहा है, इतना कमाल का काम चल रहा है, अब तो Actors के लिए चांदी है।
हाँ। बहुत काम। हम्म।
अब जो जितने Actors को काम मिल रहा है, कितने सारे एक्टर जो हैं, they are much bigger star जो हम देखते हैं जनरली, उनसे बहुत बड़े हैं।
क्या
जैसे अब, जैसे अब तू जैसे डिजिटल में काम करेगा तो तू बाहर देगा।
यार देखा यार, बट आज मैं एक बात मैं बोलना चाहता हूँ यार, Mukesh Chhabra जो है वो हंसल मेहता सर के लिए सारी कास्टिंग करता है और मैं ये ऑन कैमरा कहना चाहता हूँ I am dying to work with Hansal Mehta sir.
सो मैं मैं सबके सामने ये कैमरा में बोल देता हूँ कि Hansal Mehta sir please Maniesh Paul को कास्ट कीजिए, बहुत अच्छा एक्टर है और मुझे भी कुछ रोल लगेगा तो मैं कास्ट करूँगा और सोचते हैं इसके बारे में। अभी हम बहुत सारा काम साथ में कर रहे हैं, हम एक डेढ़ साल तक इतना बिजी है हंसल मेहता सर के बहुत सारे प्रोजेक्ट में, तो बहुत सारी कास्टिंग चल रही है जिसमें स्कैम टू भी हो रहा है।
क्या बात। सर के लिए ठंडा जूस, ठंडा जूस।
<laughs> फ़र्क नहीं कुछ पड़ेगा, अच्छी एक्टिंग करनी पड़ेगी।
हाँ ये देखा, ये ये है, ये मैं बता रहा हूँ, ये सीधा आदमी है, सीधा ठाव।
<laughs> मैं जू मैं जूस पी लूँगा, राजमा चावल खा लूँगा, छोले भटूरे खा लूँगा, लेकिन कास्टिंग तभी करूँगा जब तो अच्छा एक्टर होगा।
<laughs> मैं जूस पी लूंगा लेकिन का <laughs>
अगर ऐसा होता तो मेरे पूरे खानदान में सब एक्टर न बन जाते।
यार एब्सोल्युटली, एंड आई थिंक ये बहुत अच्छी बात है, and I think I am happy Mukesh Chhabra जैसे लोग हैं, मैं बहुत खुश हूँ। क्यों? हमें अच्छा कंटेंट देखने को मिलता है, हमें अच्छी परफॉर्मेंसेस देखने को मिलती है। अच्छा, अगर मैं पूछूं कि आ, कोई एक कास्टिंग जो करी हो और उसके बाद लगाओ यार अब ये पत्ता मेरा परफेक्ट बैठ गया, मतलब जिसपे खुद पे खुशी हुई, जैसे होता है ना, जैसे मैं बड़ी होस्टिंग करता हूँ तो कोई, हाँ
यार मुझे राजकुमार को देख के बहुत खुशी होती है, मतलब जब वो चाहे वो गैंग्स ऑफ वासेपुर हो, चाहे शाहिद हो, चाहे क्वीन हो, चाहे काय पोचे हो, एकदम मज़ा।
यार, but Rajkumar is what an actor यार।
Pankaj Tripathi को देख के लगता है कि जब वो वासेपुर में लेकर आए तो आई थिंक ये बहुत ज़्यादा खुशी होती है।
हाँ, पंकज त्रिपाठी,
आए सुशांत को देख के खुशी होती है, ऐसे मतलब बहुत से लोग, अमित साध को देख के खुशी होती है, सानिया फातिमा दंगल लोग देख के बहुत खुशी होती है।
हाँ। हाँ,
आई थिंक ऐसे बहुत सारे एक्टर हैं जिनको देख के मतलब बहुत, जयदीप अहलावत को देख के देखता हूँ कि वो वो पहले रॉक स्टार में उसने एक सीन किया था, बहुत कम लोगों ने, कम लोगों को याद होगा कि वो रणबीर का बड़ा भाई बना था, बहुत कम लोगों को ऐसे याद होता है।
जयदीप अहलावत को भी तू भी लेके आया। हम्म।
उनको देख के अरे यार ये का, और एक बात अच्छी बात है, जो अच्छा एक्टर होता है ना वो आज या कल काम मिल ही जाएगा, उसको बड़ा बन ही जाएगा।
हम्म।
ये टाइम टाइम की बात होती है, बिकॉज वो चाहे दस साल पहले भी, भी मुझे जब कोई बड़ा बनता है ना, स्टैब्लिश हो जाता है, तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी नहीं होती, मुझे तो पता ही था।
हम्म।
आई फील कि यार तो अच्छा एक्टर है, ये मेहनत करता है, इसका तो कोई ना कुछ होएगा।
हाँ, क्या बात, how nice.
When I see happy, when I see Vijay Varma doing so well, Tahir Bachchan doing well, Rasika Dugal doing है, Faisal doing so well, इन सबको मैं एक फिल्म थी हाईजैक, उस सब में छोटे छोटे रोल करते थे ये लोग।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
तो मुझे लगता है कि जो अच्छा एक्टर है ना वो अपने जगह बना लेगा, आज नहीं कल नहीं। आयुष्मान खुराना आज नहीं कल नहीं, सब जगह बना ही लेंगे ना।
हम्म।
मैंने आयुष्मान इन लोगों को तब से जानता हूँ जब मतलब, मतलब जी वो ट्राई कर रहे थे, वो जब एम टी वी वीजे थे तब से पता है यार, आर जे थे तब से पता है।
हम्म।
I feel very happy when I see Aparshakti Khurana Dangal के बाद, they doing so well.
हम्म।
I see Abhishek, Abhishek Banerjee जो कास्टिंग करता है, पहले वो रंग दे बसंती में एक छोटे से सीन के लिए आया था,
Banerjee, हाँ वो स्टार्टिंग में जो एक ऑडिशन वाला कुछ वो, हाँ उसमें, उसमें था।
ऑडिशन वाला प्रोसेस में सब में। आई थिंक ये सब जो अब इनको देख के इतने खुशी होती है, इतना अच्छा लगता है कि यार हाउ नाइस, अच्छे लगेगा यार, मतलब ये खुशी की बात है।
How nice, how nice, क्या बात है, क्या बात है।
मतलब I see when I see you doing so well, कैसे मतलब दिल्ली से उसके बाद इतना अच्छा थिएटर किया, उसके बाद टेलीविजन सीरियल की, उसके बाद इतना बड़ा you know most popular anchor on stage, मतलब मैंने everyone want every show, every event, everywhere Maniesh Paul.
God is kind, God is kind यार, मैं तो वही कहता हूँ, हम तो बस काम करते हैं जैसे तू बोलता है ना, हम सोचते नहीं, हम अपना लगे रहते हैं, लेकिन ऑब्वियसली खुशी तो होती है, जब अच्छा अच्छा काम होने लगता है ना तो खुशी होती है।
करते रहना चाहिए यार, उसी की तो ज़रूरत है। एक्चुअली हम लोग क्या कि मनी एंड सक्सेस बाय खुशी ज़रूरत है, हैप्पीनेस।
Yeah.
आप सुबह जाते हो काम पे जाते हो, आपको अच्छा लगता है कि मेरे पास रीज़न है कि मैंने वेकअप किया, अरे यार काम पे जाना है।
यार ये बात है, बट बट ये जो आदमी जो इतनी हैप्पीनेस की बात कर रहा है, इसका एक राज मैं खोलना चाहता हूँ। रियली सॉरी मुकेश, बट ये मुझे बताना पड़ेगा। ये आदमी बहुत झगड़ता है, ये आदमी बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है, ये अपनी बात पे अटक जाता है, और एक बड़े ही कमाल के डायरेक्टर जिनका मैंने अभी थोड़ी देर पहले नाम लिया, मैं काम करना चाहता हूँ, हंसल मेहता साहब। क्यों लड़ता है उनसे यार तू? मेरे को बोला उन्होंने यार अटक जाता है, मतलब यही होगा, ऐसा क्यों?
इसलिए अटक जाता हूँ, शायद वो मुझे इतना ट्रस्ट करते हैं क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वो किसी भी कास्टिंग में गलत जाए, तो मैं अटक जाता हूँ। मेरा जो बिलीव है, मेरा जो इंस्टिंक्ट काम करता है, तो मैं अटक जाता हूँ। मुझे लगता है कि यार आप गलत कर रहे हो, मतलब जैसे घर में बाप के साथ लड़ते हो, भाई के साथ लड़ते हो, तो मैं, मेरा और हंसल मेहता का रिश्ता वैसे ही है कि जैसे मैं उनको कभी कभी बोल देता अरे यार मेरे बाप हो आप, चुप रहो, ऐसे ही होगा।
हाँ। हम्म, हाँ, हाँ।
तो आई थिंक वो अगर मैं नहीं लड़ूंगा ना, तो फिर अगर मैं हर चीज़ में येस करूँगा, हाँ करूँगा, तो फिर मैं येस बॉस बन जाऊँगा, वो मैं हूँ नहीं।
हाँ।
अगर मैं पॉइंट ऑफ व्यू नहीं दे सकता तो फिर कास्टिंग करने का मतलब नहीं है।
हाँ, क्या बात है, ये हुई ना बात। अच्छा यार देखो, डायरेक्टर जो होते हैं ना वो ऑब्वियसली एक फिल्म की अगर बात की जाए तो डायरेक्टर को बहुत बड़ा माना जाता है, वो दर्जा देना भी चाहिए, is the captain of the ship. कभी ऐसा हुआ है कि शुरुआती दौर में, अब तो सब जानते हैं मुकेश को और सब uh, मुकेश के बिलीफ पे you know मानते हैं कि हाँ ये बोल रहा था होगा, पर कभी ऐसा हुआ है तू किसी को बोल रहा हो डायरेक्टर को यार ये कास्ट करो ये कास्ट करो, अबे तू कौन है यार, तू मुझे बता रहा है।
बहुत बार हुआ। शुरू में दस बारह साल पहले जब मैं कास्टिंग शुरू किया था, जब मैं बहुत सारे फिल्म मेकर के बाद जाता था, तो मैं बोलता सर मैं कास्टिंग करता हूँ, तो नहीं कास्टिंग क्या होता है, तो मतलब ये ये भी मैंने सुना है।
हम्म। क्या बात कर रहे हो?
और मैं वहाँ बैठा था, मुझे बोलते क्या, मैं बोलते कि ये, ये लोग हैं, अच्छा ठीक है एल्बम छोड़ दो हम देख के बताएंगे। तो मुझे लगता था एल्बम छोड़ दो देख के बताएंगे ये कैसा टाइम है।
हाँ।
तो मैं कभी कभी मतलब मैं तो बोल यार ये मतलब एल्बम छोड़ दो मैं देख के बताऊंगा, तो फिर मैं आ जाता था उदास होके यार ये शायद वर्क नहीं करेगा है।
<laughs> हम्म। हाँ।
तो ऐसा भी होता था कि मुझे भगा देते थे कि मैं कास्टिंग करना चाहता हूँ, तो उनको बोला अच्छा कोऑर्डिनेटर हो,
अच्छा, ओके, हाँ, ये ये भी है, ओके।
अच्छा कोऑर्डिनेटर हो, अच्छा देखो एल्बम दिखा दो। तो मतलब शुरू शुरू में ऐसा भी फील होता था कि यार मतलब ये कुछ और विजन की बात कर रहे हैं, मैं बॉलीवुड की फिल्म समझ के आ रहा हूँ, मैं क्या क्या सोच के आ रहा हूँ, कैसी कास्टिंग कर कर आ रहा हूँ, क्या है।
हाँ।
आई थिंक ये जब दो चार बहुत बड़े फिल्म मेकर लोगों ने समझा ना, चाहे राजू सर, अनुराग कश्यप, हंसल मेहता, अनुभव सिन्हा, इन जब इन लोगों ने समझा ना, इम्तियाज अली, रितेश तिवारी, इन लोगों ने जब समझा ना चीज़ों को, गट्टू, तो आई थिंक धीरे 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 लोगों को समझ में आने लग गई।
हम्म। हम्म।
अब सेम फिल्म मेकर जब मुझे बुलाते हैं ना, बड़ा मज़ा आता है।
क्या बात, ये ये यार ये आ, ये एक विक्ट्री है, नॉट ये हमने किसी को दिखाने के लिए नहीं जीतना है, ये अपने लिए जीत है।
हाँ मतलब ये इसमें कोई ईगो और वाली बात नहीं, खुशी की बात है कि चलो मेरा पॉइंट प्रूव करने में आपके तक पहुंचने के लिए मुझे दस साल लग गए, but at least I am working with you.
हाँ, ईगो वाली बात है। हाँ नाइस
तो अगर मुझे दस साल, अगर मुझे पंद्रह साल भी लगते मैं फिर भी ऐसा नहीं कि अभी मैं आपके साथ काम नहीं, मेरे को अच्छा लगेगा कि चाहे एक साल लगा, आप तो पहुँच में सात साल लगे, आपको मेरा विज़न आप समझ में आए, I am very happy that I am working with you. I say that to all of them, now they know कि यार हाँ I know कि ये अच्छा लगता।
क्या बात है, क्या बट यार एक एक और जो अच्छी बात मुझे मुकेश तेरे बारे में लगी थी ना, जब मैं मैं दिल्ली गया था और मैंने दिल्ली में देखा, मैंने मुकेश को फ़ोन किया, मुकेश ने कहा मैं दिल्ली में ही हूँ, एंड मुकेश ने अपना इंस्टीट्यूट वहाँ पे भी खोला है casting का पूरा ऑफिस कास्टिंग।
ऑफिस casting ऑफिस है।
मैं वहाँ गया एंड मैंने देखा जितने इन प्रोसेस Actors वहाँ पे खड़े थे, एस्पायरिंग Actors वहाँ पे खड़े थे, जिस पैशन से खड़े थे, जो एक भीड़ लगी थी, एक मज़ा हो रहा था, एक मैं मतलब मेरे रोंगटे खड़े हो रहे मैं बात कर रहा हूँ because I could feel the vibe. एक होता ना, एक इतना सारा टैलेंट एक साथ वहाँ पे देखा, इतना अच्छा लगा। एंड अंदर मैं गया तो एक क्लास भी चल रही थी जहाँ पे you know, तो मुझे ये अच्छा लगा कि अब ऑडिशन के लिए लोगों को ज़रूरी नहीं है कि मुंबई ही आना है, मुकेश छाबड़ा आप तक पहुंच गया है, ये देखो आप बड़प्पन।
मुझे लगता है कि क्योंकि मुझे लगता है कि मुंबई आना ना, ऑनेस्टली स्पीकिंग मुंबई आना पहले के ज़माने में जब हमारे पास सोशल मीडिया नहीं था, ऑनलाइन हम काम नहीं कर सकते थे, फ़ोन्स नहीं थे उस तरह के, तब बात शायद अलग थी।
हाँ
लेकिन अभी तो आप टैलेंटेड हो, आप जहाँ रहो वहाँ बैठ के भी आपको काम मिल सकता है, आप अपने क्राफ्ट में काम करते रहो।
एब्सोल्युटली। हम्म
मैं मेरे किसी की फाइनेंशियल कंडीशन होती है, किसी की फैमिली इमरजेंसी होती है, किसी इमोशनल रीज़न होते हैं, हर आदमी मुंबई शहर में मूव नहीं कर सकता, किसी अपने अपने सबकी सिचुएशन होती है। आई अंडरस्टैंड दैट तो कुछ लोग मूव हो जाते हैं, कुछ लोग नहीं मूव हो सकते।
हम्म
बट अभी जब मुझे लगता है कि मैं दिल्ली से हूँ, दिल्ली में इतना टैलेंट है, तो I should one office है। फिर एक चंडीगढ़ में एक ऑफिस खोला, फिर एक लखनऊ में खोला, अभी भोपाल में खोला, क्योंकि इतना सारा टैलेंट है।
हम्म हाँ।
अगर आप बॉम्बे नहीं आते तो ठीक है, हम आप तक पहुँच जाते हैं, अगर आप सही हैं। जैसे मैंने मराने की कास्टिंग आधे Actors है भोपाल से की, मरानी टू भी भोपाल से करूँगा।
अच्छा हाँ।
तो इतना सारा काम लखनऊ में चार पांच फिल्में अभी ख़त्म करी, अभी दो फिल्में हम और करने वाले हैं, वो भी हम लखनऊ में करने वाले हैं।
क्या बात है।
क्योंकि इन लोगों को मौका मिलना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि यार बॉम्बे आना ही ज़रूरी है, क्योंकि आज तक आप जहाँ पे टैलेंट है ना हिंदुस्तान के अंदर, हर जगह में टैलेंट है, हिंदुस्तान के हर कोने कोने में थिएटर होता है। मैं तो अकेला आदमी में तो पहुँच सकता हूँ, अगर उनके ड्रीम्स में थोड़ी सी मैं मदद कर सकता हूँ उनको वो अचीव करने में, तो बुरी बात क्या है।
हम्म क्या बात है यार, ये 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 अच्छा है बिकॉज आई थिंक जितने भी Actors हैं उनको एक थोड़ा हौसला मिलता है कि आ चलो हम हाँ
हाँ, मुझे वो अपना समझते हैं। आई लाइक इट व्हेन जो मुझे मिलते हैं, बात करते हैं, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं सबसे मिलने की कोशिश करूँ। प्रैक्टिकली थोड़ा इम्पॉसिबल हो जाता है तो मीट एवरी वन।
नहीं बहुत अच्छा है। और मैंने देखा टीचर्स डे पे भी कितने लोगों ने हैप्पी टीचर्स डे मुकेश को विश किया था, बिकॉज एक अच्छी बात है ना यार, एक अ, अगर हम हमें भगवान ने टचवुड एक मौका दिया है, एक एक प्लेटफॉर्म दे दिया है हमें, और अगर हम दूसरों की मदद ना करें तो क्या फ़ायदा।
हाँ यार, टच वुड। मेरा तो शायद मेरा तो काम ही है, मेरा तो काम ही है कि आप अच्छे हो, चलो मैं आपको वहाँ तक ले जाता हूँ।
हम्म क्या बात है।
मेरा तो मेरे तो मेरा तो काम ही है। मेरा अगर मैं वर्कशॉप भी करता हूँ तो मैं भी वहाँ पर भी यही नहीं, मैं हमेशा मेरा शायद काम ही दूसरों के लिए बना है, मेरे प्रोफेशन ही फॉर अदर्स है।
हाँ हम्म अच्छा, अगर मैं बात करूं, अ, मेरे जितने भी इस टाइम एस्पायरिंग एक्टर दोस्त हैं, you know, जो एक्टर बनना चाहते हैं, फिल्म industry में आना चाहते हैं, ओटीटी पे एक्टिंग करना चाहते हैं, उनके लिए कोई एक टिप बिकॉज़ जनरली क्या हो गया आजकल लोग या तो वीडियोस बना रहे हैं या वो बन रही हैं।
मैंने अभी थोड़े, हाँ नहीं यार वो सब मैं वो आई डू, मैं वो बात नहीं बोलना चाहता हूँ। मैं सबको अपना अपना एक जीने का तरीका है, बट I will say कि please work on your craft.
हाँ।
आपको हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी है, बट ऐसा नहीं कि आप सिक्स पैक होंगे तो आपको तभी काम मिलेगा।
हाँ।
अगर आपको डाइट करना बहुत ज़रूरी है आपके हेल्थ के लिए, डाइट अच्छी करने से आपको एक्टिंग में रोल मिलेगा ऐसा बिल्कुल नहीं है।
हम्म।
तो आपको क्राफ्ट में काम करते रहना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट है पॉजिटिविटी एंड हैप्पीनेस।
हम्म।
और आपको दूसरों को देख के नहीं ध्यान में देना चाहिए कि यार उसको ऐसा मिल गया, मैं भी तो वहाँ से आया हूँ। आपको सबसे इंपॉर्टेंट अपने क्राफ्ट में काम करना चाहिए। आपको दुनिया कुछ भी बोले, आपको सोसाइटी, आप कुछ भी कर ले, कोई ना कोई आपके बारे में फिर भी कुछ ना कुछ बोलेगा।
हम्म।
आपको सबसे पहले तो खुश रहना है। रूमर्स और नेगेटिविटी से जितना दूर रहेंगे उतना आपकी लाइफ सुखी रहेगी। हम सब उससे कहना कि सबकॉन्शियसली इफेक्ट होते हैं चीज़ों से।
हम्म।
आपको सिर्फ क्राफ्ट में काम करना है, आपकी स्किन अच्छी हो जाएगी।
<laughs>
अच्छा एक्टर अच्छा दिखता है।
हम्म।
अगर आप अच्छे एक्टर हो तो आप अच्छे दिखने लगते हो। बहुत सारे एग्जाम्पल हमारे सामने, they doing so well, we like them because they are great actor, they look good because they are talented.
हाँ very true very very true
If you are talented you will look amazing.
हम्म क्या बात है।
और आप अच्छे एक्टर हो तो वो passport size photo is enough, don't waste your so much money on photograph.
हाँ पोर्टफोलियो हाँ यार ये एक मिनट ये हेलो आप जो अभी पोर्टफोलियो कराने जा रहे हैं ये आप ही के लिए। पोर्टफोलियो कराना ज़रूरी है किसी बहुत बड़े फोटोग्राफर से?
बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आई टेल यू व्हाट कि जब मैं शुरू में ये इंट्रोडक्शन का, जब मैंने शुरू शुरू में कास्टिंग शुरू किया था, मैं जबकि सबकी फोटोग्राफ देखता था तो मुझे लगता था कि ये सब सिमिलर फोटोग्राफ लगती है, सेम एंगल से खींची गई है, सेम लाइटिंग का सेटअप किया गया है।
हाँ।
फिर मैंने इंट्रोडक्शन का एक स्टार्टअप क्यों है कि आप सब अपना इंट्रोडक्शन भेजो कि आप जैसे दिखते हो।
हाँ।
तो मैंने रियलाइज़ किया यार इंट्रोडक्शन इसलिए लेते हैं हम लोग ताकि आप कहाँ के रहने वाले हो, आप कौन सी भाषाएँ जानते हो, आपकी उम्र क्या है, आपकी अंडरस्टैंडिंग क्या है।
हम्म।
हम उसमें आपका टैलेंट नहीं देखते, उसको देख के फिर हमको रोल में फिट होते हुए नहीं बुलाते हैं। आपकी फोटोग्राफ से देख के नहीं बुलाते हैं और आपके फॉलोअर देख के आपको नहीं बुलाते हैं।
हाँ thank God thank God because ये आजकल एक बहुत बड़ा प्रेशर जो है पूरी सोसाइटी पे आता जा रहा है कि मेरे फॉलोअर्स कितने हैं।
यार वो अलग है, मैं हमेशा बोलता हूँ कि इन्फ्लुएंसर वो अलग डिपार्टमेंट है, उसका एक्टिंग से कोई लेना देना नहीं है।
हाँ हाँ। Okay okay
Don't mix the job. हमेशा मैं लोगों को बोलता हूँ कि इसको मिक्स मत करो।
हाँ।
मुझे आज तक किसी भी फिल्म मेकर ने नहीं बोला, जिन फिल्म मेकर मैं साथ काम करता हूँ कि यार इसके बहुत सारे फॉलोअर्स हैं इसको बुला ले, आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ।
ओके चलो ये ये एक एक्चुअली एक बहुत बड़ा क्वेश्चन था जो मुझे बहुत से यंगस्टर्स कई बार मिलते हैं और वो मुझे मिलके बोलते हैं कि सर ये ज़रूरी है क्या? मतलब मेरे फॉलोअर कम है। मैंने कहा यार मुझे लगता नहीं है बट ठीक है चलो मैं कभी ये बात हुई तो।
नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा एक वो अच्छा, आप अपने आप को क्रिएटिवली बहुत बिजी रखते हो, आप अपना टाइम उस पर इन्वेस्ट कर रहे हो, आप अपने आप को ग्रूम कर रहे हो, बट उसको देख के आपको अ, कोई डायरेक्टर कास्ट नहीं करेगा, ऐसा मुझे लगता है।
हाँ।
I might be wrong, but जिन फिल्म से मैंने काम किया है उन्होंने मुझे आज तक ये नहीं बोला कि इसके कितने फॉलोअर्स हैं, लेट्स कास्ट दिस पर्सन, ऐसा नहीं हुआ।
हम्म। हाँ। हम्म। ओके क्या बात है। चलो ये ये एक बात जो है सबकी क्लियर हो गई है।
Hello, welcome back on Maniesh Paul show.
ये ये मुकेश को थोड़ी थोड़ी देर में एकदम से कुछ होता है। अच्छा मुकेश मान ले तू Maniesh Paul पॉडकास्ट होस्ट करा तू ओपनिंग कैसे करता?
हाँ तो हेलो, मैं हूँ Maniesh Paul और मेरे साथ है मेरा एक बहुत ही पुराना दिल्ली का दोस्त जिसका नाम है Mukesh Chhabra, जो कि कास्टिंग करता है पर मुझे कास्ट नहीं करता, लेकिन आज हमारे साथ हैं वो, और जो सिर्फ मेरे घर के राजमा चावल और छोले भटूरे खा जाता है। मैंने उसको इतनी रिश्वत देने की कोशिश करी कि मुझे कास्ट करे, लेकिन मुझे कभी भी कास्ट नहीं करता है। तो हेलो, तो welcome Mukesh Chhabra.
मतलब ये आई थिंक मैं मैं यही ओपनिंग डालना चाहूँगा। पर पर फ़िलहाल यार मुकेश जितने भी एस्पायरिंग Actors हैं इन प्रोसेस Actors हैं you know उनकी तरफ़ से एक बात मैं और बताना चाहता हूँ। यार मुकेश जो भी एक्टर ऑडिशन के लिए आता है ना सॉरी बट उसकी फटी पड़ी होती है। टेंशन में होता है नर्वस होता है उसे समझ नहीं आ रहा होता करना क्या है। तो मैं चाहता हूँ फ्रॉम द हॉर्सेज माउथ भैया जो डिसाइड करता है वही बताए कि जितने भी लोग आ रहे हैं वो किन चीज़ों का ध्यान रखें बहुत बड़ी हेल्प हो जाएगी उनकी यार।
सबसे इम्पोर्टेंट मैं हमेशा लोगों को बोलता हूँ कि जब आप, आप जब भी ऑडिशन देने के लिए जाएँ ना, जब आप घर से निकलें तो खुश निकलें, क्योंकि जब तक आप घर से खुश निकलेंगे ना तो रास्ते भर में आपके लाइफ में इतना कुछ होता चला जाएगा, होता चला जाएगा।
हाँ। ओके।
आप जिस थॉट के साथ जाओगे ना, उस थॉट के साथ आपकी जो है ऑडिशन में एंट्री होगी।
हम्म।
आपको मुझे थॉट देना चाहिए कि I am going to मैं अच्छा करने वाला हूँ।
हम्म।
अगर मैं डरूंगा तो आप और नर्वस एनर्जी बढ़ते चले जाएगी। और आपको घर में, क्योंकि मैं बहुत इस चीज़ों से गुजरा हुआ, मुझे पता है कि कैसे नर्वस एनर्जी होती है, पर ये बहुत ही नॉर्मल प्रोसेस है। आ, ये लोग डॉक्टर की पढ़ाई करते हैं, उनको इतने एग्ज़ाम देने पड़ते हैं, आप ये करते हो, इतने लोग इंजीनियर बनते हैं, आईआईटी जाते हैं, डॉक्टर बनते हैं, आपका ये काम है, आपका ये प्रोसेस है, आपको ये चेक पोस्ट क्लियर करना पड़ेगा, तो आपको खुशी खुशी करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। खुश निकलना है।
आप घर से निकलो तो म्यूज़िक सुनते हुए जाओ, एक किताब पढ़ लो, आप ऑडिशन के स्ट्रेस से मत जाओ, बिकॉज क्या है कि जितना ज़्यादा स्ट्रेस लेते चले जाओगे ना, आप पानी पीजिए पाँच मिनट पहले, just check your breathing that you normal and all, फिर जाइए आराम से रहिए।
हाँ। हम्म।
जितना रिलैक्स आप रहोगे उतना अच्छा ऑडिशन होगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म ओके।
नेगेटिव थॉट को रोकना पड़ता है, वो बहुत ज़्यादा आता है क्योंकि एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा होती है, और मैं बोलता हूँ कि एंग्जाइटी सबको होती है, एंग्जाइटी वो होनी भी चाहिए।
हाँ बिकॉज़ हर एक्टर ना डर रहा होता है। हाँ एंग्जाइटी तो होती है यार मेरे को आज तक होती है। हम्म।
दो तरह की एंग्जाइटी होती है, यू मेक इट पॉजिटिव और नेगेटिव।
हाँ वेरी ट्रू।
तो अब कौन सी एंग्जाइटी के साथ आपको जाना है या आपको डिसाइड करना है। पर सबसे इंपॉर्टेंट है just calm down, close your eyes, listen to some music, जो भी जिस टाइप का म्यूजिक भी आपको पसंद हो, and then be in just happy thought.
हम्म। हाँ।
हैप्पी थॉट में रहना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि क्या है कि आप घर से निकलोगे और आपका, मैं हमेशा लोगों को बोलता हूँ कि दिन में दस ऑडिशन देना है not an great achievement, हफ्ते में एक अच्छा देना है दैट अचीवमेंट।
हम्म। वेरी ट्रू वेरी
हम लोग क्या बोलते हैं कि यार यहाँ जा रहा हूँ ऑडिशन में, वहाँ भाग रहा हूँ, यहाँ भाग रहा हूँ, वहाँ भाग रहा हूँ, यहाँ जा रहा हूँ, वहाँ जा रहा हूँ।
हम्म।
काम डाउन, एक अच्छा audition can change your life.
क्या बात है वेरी ट्रू। और मुझे एक और चीज़ की बड़ी हमेशा खुशी होती है कि मुकेश के यहाँ से जब भी ऑडिशंस के लिए कॉल आते हैं तो Actors को बाकायदा टाइम दिया जाता है तैयार होने के लिए। ये नहीं कि आते ही जाके लाइन पकड़ा दी ये
वो कैसे करेंगे? दो मिनट में कैसे हो जाएगा? पहले स्क्रिप्ट भेजो, को एक्टर होना चाहिए, अच्छे से शूट होना चाहिए, उससे बात करनी चाहिए कि कैसे आप हो, कैसे करो आप, क्योंकि आप एकदम शूट कोई भी नहीं कर सकता। और मैं भी जाके किसी एग्जाम में, जो हमको एग्जाम से पहले भी तो पहले पता होता है कौन सा पेपर है, ये थोड़ी ना कि एग्जाम में पता लगा कि मैथ का पेपर है।
हाँ। हम्म। <laughs> वेरी ट्रू।
ऐसा कभी हुआ है? हमको पहले पता होता है कि आपका साइंस का पेपर है, आपका हिंदी का पेपर है, आपको पता होता है, टाइम टेबल होता है ना, तब तो then you can prepare for it.
हाँ करेक्ट। अच्छा, अगर कोई एक्टर बहुत घबरा गया, फंबल कर रहा है, यू नो कुछ समझ नहीं आ रहा मेरे को।
It's okay, आपके इंटेंशन समझ में आ जाते हैं, हमको समझ में आ जाता है।
हाँ यार ये है यार, मैं सबको ही क्या होता है ना एज एन एक्टर यार, हम लोग ना
आप उससे क्यों घबरा, वही तो है हमको आपकी, देखो हम पूरी, हम ऑडिशन में आपकी पूरी स्क्रिप्ट का ऑडिशन तो नहीं देख सकते, हम सिर्फ इंटेंशन देखते हैं कि सही डायरेक्शन में जा रहा है कि नहीं जा रहा है।
हम्म। क्या बात है, क्या बात है। क्योंकि कई लोग कहते हैं अरे यार मैं डायलॉग भूल गया यार, वो भूल गया, तो उनके लिए है कि भैया कोई बात नहीं, ये और इंटेंट हाँ।
इसकी इंटेंशन, अच्छे अच्छे लोग भूल जाते हैं, अच्छे अच्छे फिल्म एक्टर स्टार भूल जाते हैं लाइंस।
हम्म।
लाइंस भूलना ये बहुत नॉर्मल चीज़ है, फंबल मारना बहुत नॉर्मल चीज़ है, आपको घबराहट होती है, एंग्जाइटी होती है ऑडिशन में, बहुत नॉर्मल चीज़ है।
चलो thank God.
Don't make it an issue in your mind. ये बहुत नॉर्मल चीज़ें हैं जो अपनी लाइफ में होती है।
हम्म।
खाना बनाते हुए नमक कम पड़ जाए, ज़्यादा पड़ जाए, बहुत नॉर्मल चीज़ें हैं।
हम्म।
Don't take all this things so seriously, ये बहुत नॉर्मल चीज़ें हैं।
क्या बात है यार, मतलब ऑनेस्टली बिकॉज एक एक्टर जो होता है ना वो रोज़ हज़ारों फेलियर झेलता है, फेस करता है।
दैट्स ए जॉब. फेलियर को ये तो जॉब, ये मतलब मैं हमेशा लोगों को बोलता हूँ अरे भाई ये फेलियर नहीं है, इस एग्जाम में तो पास नहीं हुआ और मेहनत कर ले, या नहीं दूसरे में पास हो जाएगा।
हाँ वही। हम्म। हाँ। मेरे ख्याल ये एक जर्नी है, ये एक प्रोसेस है, ये एक एक स्टेशन पे नहीं रुकना है यार, ये तो एक लंबी जर्नी पे जा रहे हैं हम लोग।
प्रोसेस में यार लोग सब नवाज के एग्जाम्पल देते हैं ना, सोलह साल सात साल, लेकिन सबकी जर्नी ऐसी है।
हाँ।
प्रतीक गांधी ने भी इतने साल गुजारे हैं, राजकुमार ने भी इतने साल गुजारे हैं, विक्की कौशल ने भी इतने साल गुजारे हैं, आयुष्मान खुराना ने भी इतने साल गुजारे हैं, पंकज त्रिपाठी ने भी इतने साल गुजारे हैं, सबने इतने साल गुजारे हैं।
हाँ फिर? हम्म। हम्म। करेक्ट।
बस ये है कि जैसे आपकी, जब आप आपकी इतने, जैसे ही आप थोड़े से स्टेब्लिश होते हो तो आपकी जर्नी जो है वो लोगों को बहुत मोटिवेट करती है।
हम्म।
जर्नी सबकी सेम होती है, सबका process, struggle, family background, economic status ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन मेंटल स्टेटस ये सबका सेम होता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
जो बड़ा बनता चला जाता है, जो स्टेब्लिश होता चला जाता है, उसकी स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग लगती है।
करेक्ट।
स्टोरी सबकी इंटरेस्टिंग।
हाँ क्या बात है यार। तो भैया ऐसा है, आप बिल्कुल घबराओ मत। ये जितने भी मेरे दोस्त इस समय हमें देख रहे हैं और सुन रहे हैं जो एक्टर बनना चाहते हैं, बिल्कुल घबराना नहीं है। अगर ऑडिशन खराब गया, लाइन भूल गए, नर्वस नहीं होना।
आप खराब ऑडिशन दे दो, मैं ठीक कर दूंगा।
ये बात, क्या बात है यार, मतलब इतना कॉन्फिडेंस मिल जाए कि एक्टर को तो और क्या चाहिए यार।
<laughs>
यार मुकेश, मुझे मतलब सीरियसली हम लोग, अ, बहुत बार बातें करते हैं, हमारी कई बार सुबह सुबह साढ़े सात आठ बजे रेगुलर है।
मेरा हमारा कहते हैं ना, एक फोर ए एम फ्रेंड होता है, एक सेवन ए एम फ्रेंड होता है।
<laughs>
सेवन ए एम फ्रेंड जो है वो फराह फराह खान है और वो Maniesh Paul है, और फिर उसके अंदर लोग ऐड होते चले जाते हैं, चले जाते हैं, चले जाते हैं।
हाँ। ये हमारे ऐसे कॉल चल रहा है, अरे रुक रुक इसको भी कॉल पे लेता हूँ, अरे रुक ये भी।
हम कौन इसको भी कॉल, हम सुबह सुबह लोगों को लाइन, लेकिन हम दो तीन लोग जो है वो कॉन्स्टेंट रहते हैं, मैं एंड फराह खान एंड Maniesh Paul.
<laughs> तो हाँ
तो
हम लोग तो काफ़ी बार आपस में बहुत सारी बातें करते हैं, वो बातें क्या हैं हम्म, हम नहीं बताएंगे।
हम्म, हम नहीं बताएंगे।
<laughs> लेकिन यार मुकेश देखो, ये जो पॉडकास्ट की मैंने शुरुआत करी तो मुझे बड़ी, अ, बड़ी खुशी हुई कि बहुत सारे तेरे जैसे दोस्त मेरे साथ आए, बात करें, और मुझे लगता है कि यार क्यों ना लोगों की हेल्प करी जाए, यू नो हम लोग बातें तो कर रहे हैं, तो मेरी शो की टैगलाइन है, मेरे शो में आने के लिए पैसे देने पड़ते हैं। तो आज मुकेश मेरे शो के थ्रू क्या कर रहा है?
I am I must say that you are doing a great job Manish, seriously.
Thanks यार, thank you.
मतलब क्या है कि हम बहुत सारे शोज ऐसे करते हैं, ब्रॉडकास्ट करते हैं, लेकिन जनरली जो इसके थ्रू इस चीज़ को एक चैरिटी में ट्रांसफर करता है, उसको हेल्प करता है, लोगों की मदद करता है, तो आई थिंक मुझे लगता है कि मैं तेरे ऑफिस में इफ़ यू, मैं जितना तू कहेगा मे बी एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार pen, geometry box, copy, pencil सब बच्चों को दूंगा, मैं यहाँ पे ला के दे दूंगा। तो please give it to some under privilege kids जिनको ज़रूरत है, किन बच्चों को ज़रूरत है। मैं इसे जितना होगा मैं सब तेरे ऑफिस में भिजवा दूंगा, कितनी कॉपी क्या है, ठीक है।
क्या बात,
We need some geometry box for बच्चों के लिए, कुछ न्यू कॉपीज चाहिए, मतलब पेन्स चाहिए, मैं बहुत सारा भेजूंगा, प्लीज़ उनको प्लीज़ डिस्ट्रीब्यूट कर देना और उनको बताना मत कि मैंने दिया है।
सो स्वीट यार, क्या बात, हाउ स्वीट यार। ये ये बहुत अच्छी बात है। हम भी ट्राई करते हैं कि हेल्प करने का मतलब यहाँ से भी हमारा ये है कि हम एक एक अगर हम एग्जाम्पल बन जाएं, अगर लोग हमें फॉलो करते हैं, हमें पसंद करते हैं, हमारी बात सुन के चार पांच लोग भी अगर इम्प्रेस हो जाएं और चेंज करके अपने आप को ये कहें कि हम भी कुछ करना चाहते हैं, आई थिंक हमारा पर्पस सॉल्व्ड है।
यार एक भी कर देना, हमारा पर्पस सॉल्व हो जाए।
हाँ यार, रियली,
देखो सारी दुनिया जो कोशिश करती है वर्ल्ड को चेंज करने की, वो वर्ल्ड कहीं नहीं चेंज होने वाला है।
हाँ
तो let's not try to change the world, you can just do whatever you can do.
I know, मतलब हम खुद को बदलते हैं और खुद अच्छा काम करेंगे, बाकियों को वो करने दे जो वो कर रहे हैं। तो अपने पे फोकस करके ये काम अच्छा करते हैं। But thank you so much Mukesh, मैं डेफिनेटली, क्योंकि ऐसे बहुत से बच्चों को मैं जानता हूँ जो लिटरली एक पेंसिल भी अफोर्ड नहीं कर सकते, पढ़ना चाहते हैं, स्कूल जाना चाहते हैं, उनके पास कॉपी खरीदने की भी पैसे नहीं है। तो
नहीं नहीं, मैं आई विल, मेरे पास जितना होगा मैं कम से कम हज़ार डेढ़ हज़ार पेन, कॉपी, पेंसिल सब भिजवा दूंगा, प्लीज़ उनको देना।
हाँ स्वीट, हंड्रेड परसेंट मैं डेफिनेटली करूँगा। एंड आई थिंक मुकेश, बहुत मज़ा आया बात करके, बहुत बहुत इंस्पायरिंग तुम्हारी जर्नी खुद की रही है। और uh, uh, मेरे ख्याल जितने भी सुनने वाले और देखने वाले हैं और जितने भी aspiring actors, in process actors हैं, आई थिंक उनकी बहुत बड़ी मदद हुई है। So thank you so much मेरे साथ बात करने के लिए।
पर thank you so much Manish, because मैं और जेन्युइनली मैं आई, क्योंकि हम इतनी बात करते हैं ना, लेकिन क्या है कि जो हम जो बातें करते हैं, जिस तरह से हम बात करते हैं, उसी बात को हम सामने रख रहे हैं और through you you doing a great show. और अगर सीज़न टू थ्री में भी मुझे बुलाते रहना, मैं और ग्रूम होता रहूँगा और बातें आती रहेंगी और चीज़ें आती।
आह क्या बात है, बिल्कुल मेरे ख्याल ये हम बातें कंटिन्यू रखेंगे और इसमें हमारा नहीं आप लोगों का बहुत फ़ायदा है, क्योंकि आई थिंक मुकेश से बहुत ऐसी बातें मिलेंगी जिससे कई लोगों का फ़ायदा होगा। So thank you so much आने के लिए। Thank you very much Mukesh.
Thank you so much, thank you so much, thank you.
With that, I'd like to thank our episode sponsors, Kedia Organic Agro Farms. Their mission is to bring you local organic food directly from farmers who grow it. They pride themselves on supporting local farmers and championing their issues.
Kedia offers a wide range of organic produce like fruits, vegetables, Ayurvedic herbs, dairy products, rice, and more. Check out Kedia Organic online for more details. Dudao offers exclusive products to fulfill all your electronic needs from Dudao noise cancellation headphones or bone conduction neckband to power banks with inbuilt cables to phone holders and car chargers with latest technology and fashionable designs. For more details, check out Dudao online.
In a world of roses, be a wildflower. Wildflower Naturals is a sustainable beauty brand that believes in celebrating your unique self. All products are made without harmful chemicals with nature's best and oodles of love. So celebrate yourself with Wildflower Naturals and give yourself the TLC your body deserves.
Mukesh यार थैंक यू आने के लिए। तो एक ये छोटा सा टोकन हमारे शो की तरफ से है, एक तो ये है, ये रखो, एक और भी है, एक, एक और भी, ये, ये, ये भी एक छोटा सा।
Thank you यार, thank you so much. वो मैंने मुझे लोग बोल रहे थे कि तू शो में जब बुलाता है तो उनको एक लैपटॉप गिफ्ट करता है एप्पल का। थैंक यू सो मच यार, thank you so much for this.
अरे तो चलो अच्छा लगा। अरे यार ये भाई ये मग इतने बड़े डब्बे में पैक क्यों किए हैं?
मेरे को बहुत ज़रूरत भी थी।
<laughs> नेवर माइंड, प्लीज़ रखें, रखें, थैंक यू।
नहीं तू रख लेना, तू रख लेना।
नहीं नहीं रखना यार, अरे यार रखना मेरे भाई, रख, thank you. <laughs> Hi everyone, this is Maniesh Paul. यार thank you so much everybody. इतने सारे लोग द Maniesh Paul पॉडकास्ट देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, बहुत से लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब भी किया है। सो तहे दिल से आपको थैंक यू बोलना चाह रहा था। uh, एक मुहिम चालू करी है और मुझे अच्छा लग रहा है कि आप लोग भी उस जर्नी का पार्ट बन रहे हैं। और ख़ास तौर पे यार मुझे पता चला यूएसए में जितने लोग हैं वो बहुत पसंद कर रहे हैं। So thank you so much. पूरे वर्ल्ड में जितने लोग देख रहे हैं उनको तहे दिल से धन्यवाद। तो आप लोग देखते रहें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें द Maniesh Paul पॉडकास्ट।